जब 2003 वर्ल्ड कप के दोरां इस परिसानी के बाद भी मैदान पर डड़े रहे सच्चिन स्री लांका के खिलाफ मैंच में सच्चिन ने खुद को जोखिम में डाला सच्चिन की पारी के खिलाफ 98 रनों की पारी का हर कोई मुरीद मास्टर ब्लास्टर सच्चिन तेंदुलकर की 2003 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान के खिलाफ खेली गई 98 रनों की सांदार पारी का हर भारतिय मुरीद है लेकिन कम लोगों को ही पता है कि इस मैच में खिचाओ की परिशानी का सामना करने माले मास्टर ब्लास्टर ने गंभीर रूपसिक दस्ट डाइरिया से पीरित होने के बावजूद भी श्रेलांका के खिलाफ अगले मैच में मैदान में उतर कर अपने श्वास्ते को जोखिम में डाला तेंदुलकर की वह पारी प्रिशंसकों को याद है लेकिन पाकिस्तान और श्रेलांका के खिलाफ मैच के दोरन इस भारतिय बल्लेबाज को जो परिशानी झेलनी पड़ी उसके बारे में कम लोगों को ही पता है तेंदुलकर श्री लंका के खिलाफ मैच के दोरन गंभीर रूप से दस्त से जूज रहे थे और उससे निपटने के लिए उन्हें टीशू पेपर का इस्तिमाल करना पड़ा सचिन ने इस मैच में 97 रन बनाये थे जुसे भारते टीम ने 183 रन से जीता था इस वर्ल्ड कप में तेंदुलकर ने 673 रन बनाये थे जो किसी भी खिलारी का एक वर्ल्ड कप में सबसे अधिक रनों का रिकॉर्ड है इस दोरन पाकिस्तान और श्री लांका के खिलाफ उन्हें अपने सरीर को जोखी में डालना पड़ा था मास्टर ब्लास्टर ने इंडिया तुरेख के विसेश कारेक्टम इंस्पिरेशन में कहा पाकिस्तान के खिलाफ वो मैच मेरे करियर का एक मात्र ऐसा मुकाबला था जिसमें मैंने रनर लिया था यह वर्ल्ड कप का मैस था और ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था ऐसा लगा जैसे किसी ने मुझसे 500 किलोग्राम वजम बान दिया हो आप हमारे ततकालिन फिजियो एंड्रियू लीपस से इस बारे में पूछ सकते हैं सचिन ने कहा मेरे सरीर में काफी दड़ था और मैं रन लेने के लिए दोड रहा था जो सही नहीं था मैं मैदान पर गिर गया था और मैंने उटने की कोशिश के लेकिन उट नहीं पाया मुझे लगा एचन के कारण सरीर को काफी नुकसान होगा तेंदूलकर ने कहा कि श्रीलांका के खिलाफ मैच से पहले उबरने के लिए जरूरत से ज्यादा नमक का पानी लेने का उल्दा असर हो गया उन्होंने कहा मेरे पेट में समश्या थी लेकिन मैं अगले मैच में एचन से बचना चाहता था इसलिए मैं जरुरत से ज्यादा नमक का पानी पी लिया था यह इतना ज्यादा हो गया कि मुझे डाइरिया की समस्या हो गई तेंदूलकर से पूछा गया कि ऐसी सार्गरक सिती के बाद भी उन्होंने मैदान में उतरने का फैसला कैसे किया तो इस पुर्व दिगज ने कहा जब आप इस स्तर पर खेलते हैं तो उन चुनौतियों का सामना करना पड़ता है आपको वहाँ जाना होता है और खेलना पड़ता है फिर चाहे मैं वहाँ खड़ा रहूं बल्ले बाजी करूं या नहीं